हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने channel study in progress पे। जैसा कि हम Railway Previous Year Science के प्रश्नों को देख रहे थे, जिसमें हमने सबसे पहले जीव विज्ञान के प्रश्नों को देखना शुरू किया था, जिसमें हमने इसके फर्स्ट पार्ट में जीव विज्ञान की प्रमुख शाखाओं से संबंधित सारे प्रश्नों को देखा था। यह हम यूथ पब्लिकेशन बुक से देख रहे हैं, जिसमें हमने 31 प्रश्न तक देख लिया था। आज हम कोशिका यानी सेल की थ्योरी, स्ट्रक्चर, फंक्शन से बनने वाले क्वेश्चनों को देखेंगे, जिसमें जंतु कोशिका, पादप कोशिका के सिद्धांत, संरचना और कार्य, इनसे संबंधित सारे प्रश्नों को देखेंगे। जो प्रश्न Railway के परीक्षा में आए हुए हैं उन सारे प्रश्नों को देखेंगे। जो प्रश्न संख्या 32 से शुरू हो रहे हैं उनको देखेंगे। तो video शुरू करते हैं। video शुरू करने से पहले अगर आपने channel को subscribe नहीं किया है तो channel को subscribe कर लीजिए, उसके बगल में बने हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि मैं कोई सी video डालूँ आपका तुरंत नोटिफिकेशन आ जाए और आप video देख पाएँ। इसमें जितने भी प्रश्न हैं जो प्रीवियस ईयर आए हुए हैं Railway के हर एग्जाम में, हम सारे के सारे प्रश्नों को देखेंगे। तो शुरू करते हैं, जिसमें आज का पहला प्रश्न देखते हैं। आज का पहला प्रश्न क्या है? सेल से रिलेटेड यानी जंतु कोशिका से रिलेटेड है। तो क्वेश्चन देखते हैं। पहला, पहला क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से अर्धसूत्रण के लिए कौन सा कथन सत्य नहीं है? इनमें से बताना है कि अर्धसूत्रण के लिए कौन सा कथन सत्य नहीं है। इन चार ऑप्शनों में से देख के बताना है। तो, तो इसमें हम देखें तो इसमें जो बी, बी ऑप्शन है, अर्धसूत्रण के परिणाम स्वरूप परिणामी कोषों में गुणसूत्रों की संख्या दोगुनी हो जाती है, यही क्या है? गलत है। दोगुनी नहीं होती हैं, वो क्या होती हैं? अर्धसूत्री विभाजन जनन कोशिकाओं में होता है। यह निम्न दो चरणों में संपन्न होता है। एक तो होता है अर्धसूत्री फर्स्ट, दूसरा होता है अर्धसूत्री सेकंड। अर्धसूत्री मतलब क्या? मियोसिस फर्स्ट, मियोसिस सेकंड। अर्धसूत्री मतलब होता है मियोसिस। अर्धसूत्रण के परिणाम स्वरूप परिणामी कोशिकाओं में गुणसूत्रों की संख्या आधी रह जाती है, जबकि यहाँ क्या लिखा है? दोगुनी। होता क्या है? वह गुणसूत्रों की संख्या उसमें आधी रह जाती है, इसलिए क्या है? यह गलत है, हमें गलत ही ढूंढना था, तो बी ऑप्शन हो जाएगा सही। और क्या होता है? अर्धसूत्रण में जनकों से भिन्न गुणसूत्र होने के कारण अनुवांशिक विविधता होती है। इस विभाजन के दौरान गुणसूत्रों के बीच अनुवांशिक पदार्थों का आदान प्रदान होता है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो गया हमारा? बी ऑप्शन हो गया सही। ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? किस कोशिकांग को कोशिका का मास्टर कहा जाता है? इन चार ऑप्शनों में से देख के बताना है कि किसको कोशिका का मास्टर कहा जाता है। कौन सा ऐसा कोशिकांग है जिसको कोशिका का मास्टर कहा जाता है? तो कौन सा ऐसा है? तो हो जाएगा नाभिक यानी न्यूक्लियस। न्यूक्लियस को कोशिका का मास्टर कहा जाता है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा सही।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसी कोशिका में मौजूद सबसे बड़ा कोशिकांग कौन सा है? किसी कोशिका में सबसे बड़ा कोशिकांग कौन सा है, इनमें से देख के बताना। तो कौन सा होगा, वो भी आंसर हो जाएगा हमारा नाभिक, यानी बी ऑप्शन हो जाएगा सही, नाभिक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस कोशिकांग को कोशिका का प्रोटीन कारखाना कहा जाता है? तो किसको प्रोटीन का कारखाना कहा जाता है? वह कहा जाता है राइबोसोम्स को। तो डी ऑप्शन हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग केवल पशु कोशिका में पाया जाता है? यानी कौन सा ऐसा सेल ऑर्गेनल्स है जो केवल एनिमल सेल में पाया जाता है? तो कौन सा ऐसा कोशिकांग है? वह है लाइसोसोम। तो ए ऑप्शन हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जीवन की मूलभूत इकाई यानी यूनिट क्या है? जीवन की मूलभूत इकाई क्या है? वह कोशिका है यानी सेल है। तो ए ऑप्शन हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्या है यह? शरीर में लगी चोट की मरम्मत के लिए किस प्रकार के सेल विभाजन का प्रयोग किया जाता है? शरीर में लगी चोट की मरम्मत के लिए किस प्रकार के सेल विभाजन का प्रयोग किया जाता है? तो वह केवल समसूत्रण, केवल समसूत्रण यानी कि माइटोसिस का प्रयोग किया जाता है। तो ए ऑप्शन हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यह क्या है? जोड़े मिलाएं। कोशिका भित्ति का इन ए और बी में से जोड़ा मिलाना है और एटीपी का सी और डी में से जोड़ा मिलाना है कि कौन सा इन चार ऑप्शनों में से सही हो जाएगा। तो इनमें ये कब आया था? आरआरबी जेई 2014 में आया था। ये क्या था? क्वेश्चन गलत है इनमें, मतलब क्वेश्चन सही है, इनमें जो ऑप्शन दे रखे हैं ये ऑप्शन क्या है, इनमें से किसी से मैच नहीं हो रहा है। कैसे? कोशिका भित्ति पादप कोशिका में पाई जाने वाली संरचना है, यह सेलुलोज की बनी होती है। इसी आधार पर जंतु कोशिका और पादप कोशिका में अंतर किया जाता है। एटीपी का निर्माण माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। माइटोकॉन्ड्रिया जंतु और पादप दोनों की कोशिकाओं में पाई जाती है। अतः स्पष्ट है कि दिया गया कोई भी विकल्प सत्य नहीं है। इनमें से कोई सा भी विकल्प ऐसा नहीं है जो इनमें से सही हो। तो इसका क्या हो जाएगा? नन ऑफ these हो जाएगा, यानी कोई सा भी विकल्प सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये क्या है? एक पशु के शरीर की सबसे बड़ी कोशिका इनमें से कौन है? एक पशु की यानी एनिमल की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है, इसमें से देख के बताना। तो वह कौन सी है? वह न्यूरॉन है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक कोशिका में अधिक मात्रा में होने वाला अणु है? एक कोशिका में अधिक मात्रा में होने वाला अणु कौन सा है? वह है जल यानी वाटर। ये ऑप्शन हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कोशिका सिद्धांत निम्नलिखित में से किस पर लागू नहीं होता है? सेल थ्योरी इनमें से किस पर लागू नहीं होती है? इन चार ऑप्शनों में से देख के बताना है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? इसमें डी ऑप्शन सही हो जाएगा, विषाणु।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये क्या है? सुमेलित करना यानी मैच करना है। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा ये देख के बताना। तो लाइसोसोम क्या होता है? आत्महत्या की थैली। डीएनए क्या होता है? गुणसूत्र। माइटोकॉन्ड्रिया क्या होता है? पावर हाउस होती है। तो ये ऐसे हमें मैच करना है। ये हमें किस ऑप्शन में दिख रहा है ये हम देखें तो ये हमें बी ऑप्शन में मिल रहा है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये क्या है? कोशिका प्रकार्यात्मक यानी फंक्शनल क्रियाओं का नियंत्रण कौन करता है? इनमें से देख के बताना है। तो इनमें से कौन सा सही हो जाएगा? इनमें से डी ऑप्शन सही हो जाएगा, न्यूक्लियस यानी केंद्रक करता है। तो डी ऑप्शन हो गया सही, केंद्रक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सूत्री विभाजन के चरण का नाम बताएं जिसके दौरान विभाजित सेल के गुणसूत्र मध्य रेखा पर स्थित होते हैं। तो ऐसा कौन सा है जिसमें गुणसूत्र, ऐसा कौन सा सेल डिवीजन है जिसमें गुणसूत्र बीच में आ जाते हैं? यह मियोसिस में हमें बताना है। तो किसमें होता है यह? यह मेटाफेज स्थित आती है, उसमें ऐसा होता है। तो सी ऑप्शन हो जाएगा सही, मेटाफेज। अब पादप कोशिका यानी प्लांट सेल के क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन कौन कौन से हैं, जिसमें पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? पौधों में पाया जाने वाला नीला, बैंगनी या लाल फ्लेवोनॉइड वर्णक किसकी उपस्थिति के कारण होता है? इन चार ऑप्शनों में से देख के बताना है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? इसमें सही हो जाएगा एंथोसाइनिन। पौधों में पाया जाने वाला नीला, बैंगनी या लाल फ्लेवोनॉइड वर्णक एंथोसाइनिन की उपस्थिति के कारण होता है। एंथोसाइनिन जामुन, प्याज, अनार, अंगूर, टमाटर, चोकोबेरी आदि में पाया जाता है। तो इसका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? बी ऑप्शन हो जाएगा सही, एंथोसाइनिन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग यानी कौन सा कोशिका अंग ऑर्गेनल्स पादप कोशिका में पाया जाता है किंतु पशु कोशिका में नहीं पाया जाता है? ऐसा कौन सा सेल ऑर्गेनल्स है, ऐसा कौन सा कोशिकांग है जो पादप कोशिका में पाया जाता है किंतु या, या जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता है? तो ऐसा कौन सा कोशिकांग है जो पादप कोशिका में पाया जाता है लेकिन जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता है? तो वह है क्लोरोप्लास्ट, यानी ए ऑप्शन हो जाएगा सही, क्लोरोप्लास्ट। निम्न विकल्पों में से क्लोरोप्लास्ट को छोड़कर अन्य सभी पशु कोशिका में पाए जाते हैं। क्लोरोप्लास्ट में हरे रंग का पर्णहरिम या क्लोरोफिल उपस्थित होता है, जिस कारण पौधों के कुछ भाग व पत्तियां हरी दिखाई देती हैं। इसके द्वारा ही प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है और कार्बोहाइड्रेट बनते हैं। तो ए ऑप्शन हो गया सही।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अड़तालीसवां क्वेश्चन, ये क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा घटक पत्तियों को हरा रंग प्रदान करता है? ऐसा कौन सा घटक है जो पत्तियों को हरा रंग प्रदान करता है? इसमें से हमें देख के बताना है इन चार ऑप्शनों में से कौन सा सही होगा। तो कौन सा सही होगा? ये ऑप्शन सही हो जाएगा सी, यानी क्लोरोफिल। क्लोरोफिल क्या करता है? क्लोरोफिल पत्तियों को हरा रंग प्रदान करता है, यानी कि सी ऑप्शन हो जाएगा हमारा सही। आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये क्या है? पौधों में कोशिका भित्ति का निर्माण करने वाले जटिल कार्बोहाइड्रेट को क्या कहा जाता है? इसमें से देख के बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। पौधों में कोशिका भित्ति का निर्माण करने वाले जटिल कार्बोहाइड्रेट को सेल्यूलोज कहा जाता है, यानी कि बी ऑप्शन हो जाएगा सही, सेल्यूलोज। तो ये थे कोशिका से रिलेटेड, यानी जंतु कोशिका और पादप कोशिका से संबंधित सारे के सारे प्रश्न जो Railway के प्रीवियस ईयर में आए हुए थे। आशा करता हूँ कि सारे क्वेश्चन आपको बहुत ही अच्छे लगे होंगे। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को subscribe करें ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो पाने के लिए। अब हम कल की वीडियो में देखेंगे ऊतक यानी कि टिश्यू, जंतु ऊतक और पादप ऊतक यानी एनिमल टिश्यू और प्लांट टिश्यू से जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं सारे के सारे क्वेश्चनों को नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को subscribe करें। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.